नौवीं कक्षा की विज्ञान विषय की इस ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं अध्याय गति। इससे पिछले वीडियो में हमने गति से संबंधित समीकरण हल किए और ग्राफीय विधि से हमने देखा कि हम उन समीकरणों को किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं। और पिछले वीडियोस में हमने गति और वेग के बारे में जाना और उनमें क्या अंतर था यह भी समझा। हमने देखा था कि जब कोई वस्तु चलती है तो वह गति में कहलाती है, परंतु उसके साथ अगर हम दिशा भी सम्मिलित कर दें तो वह वेग बन जाती है। और वेग में परिवर्तन की दर को हमने त्वरण कहा था। अब यहाँ पे वेग में परिवर्तन की बात करें तो वेग दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, एक गति और दूसरा है दिशा। यानी कि हम कह सकते हैं यदि हम वेग में परिवर्तन करना चाहें तो चाहे हम चाल में परिवर्तन कर दें या उसकी दिशा में परिवर्तन कर दें, दोनों ही स्थिति में वेग में परिवर्तन होता है। और जब वेग में परिवर्तन होता है तो इसको हम कहते हैं त्वरण। परंतु क्या वेग में परिवर्तन करते हुए हम चाल एक समान रख सकते हैं? क्या आपके पास कोई ऐसा उदाहरण है जिसके अंदर वेग में परिवर्तन हो रहा है, अर्थात उसका वेग लगातार बदल रहा है परंतु उसकी चाल लगातार एक समान बनी हुई है? जैसे मैं कहूं कि किसी वस्तु की चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा है तो वह एक समान रहे परंतु वेग लगातार बदलता रहे। आप इस उदाहरण के बारे में यहाँ पे इस वीडियो को रोककर समझने का प्रयास कीजिए और याद कीजिए कि आपके सामने क्या कोई ऐसा उदाहरण कभी आया है। अब आपने इसके बारे में जरूर सोच लिया होगा और मैं आपको याद दिलाऊं कि पंखे की गति लगातार एक समान रहती है परंतु उसके वेग में लगातार परिवर्तन होता रहता है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि पंखे की गति, वो घूम रहा है, वो लगातार एक जैसी है, परंतु जब उसके वेग की बात करें और वेग में दिशा भी होती है और दिशा होने के कारण उसकी गति और दिशा मिलके वेग में लगातार परिवर्तन होता है। आप पंखे की किसी भी पंखुड़ी के ऊपर एक तीर का निशान बनाएं और देखें कि उसकी दिशा कैसे बदल रही है। आप पाएँगे कि तीर की दिशा लगातार बदलती जा रही है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि उसके वेग में लगातार परिवर्तन हो रहा है और जब वेग में लगातार परिवर्तन होता है तो इस प्रकार की गति को हम त्वरित गति कहते हैं, यानी कि वेग में बदलाव हो, उसको हमने त्वरण कहा था। और इस प्रकार की जो गतियाँ होंगी जिसमें वेग परिवर्तित लगातार होता रहे, उनको हम कहते हैं त्वरित गति। आइए अब इस त्वरित गति को इस भंवरे की सहायता से हम समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे आपको जो ये छोटा सा भंवरा दिखाई दे रहा है, इसके सामने जो आपको यह तीर नजर आ रहा है, ये इसकी दिशा को इंगित कर रहा है। दूसरी बात, इसकी चाल जो भी है, हम जो ध्यान देंगे वो इसकी दिशा के ऊपर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी यह लगातार सरल रेखीय गति कर रहा है। आप इसमें देखिए ये लगातार सरल रेखा में चलता जा रहा है और जैसे ही यह दिशा बदलता है तो देखिए तीर की दिशा भी बदल जाती है। यानी कि यहाँ पे जो ये तीर है इसका, वो दिशा को इंगित कर रहा है कि यह भंवरा किस दिशा के अंदर जा रहा है। ये तो थी सरल रेखीय गति की बात। आइए अब इसको हम वर्तुल गति के अंदर अर्थात वृत्त के अंदर चला के देखते हैं कि फिर क्या होगा। अब देखिए यह भंवरा वृत्तीय गति कर रहा है, अर्थात वह एक वृत्त के अंदर चक्कर लगा रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पे जो बड़ा तीर है हरे रंग का, वो इसकी दिशा को इंगित कर रहा है और जो छोटा तीर है वो इसके त्वरण को बता रहा है। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि जो इसकी गति है वह लगातार एक समान बनी हुई है। वो लगातार एक समान गति से इस पूरे चक्कर, इस जो आपको वृत्त दिखाई दे रहा है इसके अंदर चक्कर लगा रहा है। और इसका जो तीर का निशान है हरा रंग, जो दिशा को इंगित कर रहा है, आप देख सकते हैं हर बिंदु के ऊपर वह बदल रहा है। अभी यहाँ पे यह आप देख रहे हैं इस डायरेक्शन में, फिर नीचे की तरफ, अभी ये दूसरी तरफ, लगातार इसकी दिशा परिवर्तित हो रही है। तो यह कैसी गति हुई? तो देखिए यह त्वरित गति है। त्वरित गति का कैसे पता चला? जो तीर है, अगर त्वरित गति नहीं होगी तो जो छोटा तीर है, जो एक्सेलरेशन जिसके ऊपर लिखा हुआ है, वह तीर होगा ही नहीं। वह सिर्फ तब होता है जब गति त्वरित होती है। तो इसका मतलब वर्तुल पथ के अंदर जब वो चक्कर लगाता है उसकी दिशा लगातार बदल रही है, और उसकी दिशा जब लगातार बदल रही है तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यह भंवरा त्वरित गति से चल रहा है।
अब क्या करें, हम इसको छोड़ देते हैं यहाँ से और चलने के लिए छोड़ दें कि यह अपने आप चलता रहे, जिस दिशा में जाना चाहे उस दिशा में जा सकता है। तो इसकी जो किस तरफ जाएगा, बात देखने की ये है कि ये यहाँ से कैसे जाएगा। जैसे आपने भी ऐसे ही कई बार देखा होगा कि आप किसी धागे से पत्थर बांध के उसको घुमाते हैं और धागे अचानक खुल जाए तो पत्थर किसी दिशा के अंदर जाएगा, तो वो उस दिशा के अंदर जाएगा जिस दिशा में जब वह धागा खुला उस पत्थर की दिशा थी। अर्थात यहां से अगर हम देखना चाहें, ये देखिए हमारे पास ये भंवरा है, इसको मैं यहां पे रोकूं, ये मैंने रोक लिया। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये भंवरा जो आपको नजर आ रहा है, इसके अंदर जो ऊपर की ओर जो आपको तीर दिखाई दे रहा है, ये इसकी गति को प्रदर्शित कर रहा है, इसकी दिशा को। अगर इस भंवरे को यहीं पे छोड़ दिया जाए, मान लिया हमने बांध रखा था और इसको हम यहीं पे छोड़ दें तो यह किस दिशा के अंदर जाएगा वो देख लेते हैं। देखिए अब यह इस प्रकार से जाने लग गया है, वापस टकराएगा, वापस आएगा तो वह फिर से सीधी रेखा में चलता है। अब इसी को यहां से हम घुमाना शुरू कर दें तो यह वर्तुल गति को करने लग जाएगा, कुछ इस तरीके से। अब जरूरी नहीं है कि यहाँ पे इसी तरह का हो, अगर आप किसी भी तरह का यहाँ पे इसके लिए रास्ता बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने अब की बार अंडाकार पथ में मैं इसको चला रहा हूँ, तो ये ध्यान रखिए हमेशा जो इसका तीर का निशान है बड़े वाला, वो तो इसकी गति को और दिशा को, यानी कि सम्मिलित रूप से कहें हम वेग को प्रदर्शित कर रहा है, और छोटा हिस्सा, छोटा तीर इसके त्वरण को या एक्सेलरेशन को प्रदर्शित करता है। अब यहाँ पे समझिए, देखिए बहुत अच्छा आपको यहाँ पे उदाहरण मिल रहा है। जब तक ये अभी आप देख रहे हैं जो एक्सेलरेशन का तीर है वो बढ़ गया, अब छोटा हो गया है, अब फिर से बढ़ा, फिर से छोटा हुआ। छोटा कब हो रहा है या बढ़ कब रहा है, यहां पे आप देखिए वो तब बढ़ता है वो जब ज्यादा दिशा में परिवर्तन करता है। अभी वो एकदम से बदल रहा है अपनी दिशा को, यहां पे वो कम दिशा बदल रहा है, यहां पे दिशा ज्यादा बदल रहा है। तो यहां पे इस वजह से जहां पे दिशा में परिवर्तन ज्यादा होता है, जहां ज्यादा दिशा में परिवर्तन होगा वहां पे त्वरण भी ज्यादा हो जाता है, और जहां पे दिशा में परिवर्तन कम आता है वहां पे त्वरण में भी कमी आती है। इसी कारण से जब आप इस ऊपरी हिस्से के ऊपर या इस नीचे के हिस्से में जो अभी ये चल रहा है इसको देख रहे हैं, तो इन दोनों हिस्सों के ऊपर जो त्वरण है उसका मान कम होता है, और जो दोनों हिस्से बराबर के हिस्से आपको दिखाई दे रहे हैं इस तरीके से, यहाँ पे त्वरण का मान बहुत अधिक है। आइए अब इसके साथ थोड़ा सा खेल और खेलते हैं। यहाँ पे मैं इसको शुरू करता हूँ और देखिए इसको मैं इस दिशा में एकदम से दिशा बदलता हूँ, ये नीचे की तरफ, अब मैं इसको ऊपर की तरफ कर देता हूँ। देखिए वे बहुत ज़्यादा त्वरण में परिवर्तन आता है। अब देखिए यहाँ पे मैं इसको इस तरफ कर दूंगा तो यह थोड़ी सी दूर चला, आरंभिक रूप से जब एकदम से गति में परिवर्तन करता है तो त्वरण का मान ज़्यादा होता है और जब वह कम गति में परिवर्तन करता है, अभी इसी गति को और बढ़ाएँगे, ये देखिए एकदम से। अब यहाँ से आप वेग और गति में परिवर्तन को समझ सकते हैं। इस अध्याय की शुरुआत हमने की थी गति से, जिसमें हमने पढ़ा था कि स्थिति में परिवर्तन को हम गति कहते हैं। इसकी व्याख्या तय की गई दूरी या विस्थापन के रूप में भी हमने की। हमने देखा था कि जब कोई वस्तु कुछ दूरी तय करती है तो उसे हम गति में कहते हैं, जिसके साथ हमने समय को भी सम्मिलित किया था और दूरी और विस्थापन को भी हमने पढ़ा था। दूरी किसी भी दो बिंदुओं के बीच की थी और उसके साथ जब हम दिशा भी सम्मिलित कर देते थे तो वह विस्थापन होता था। कुछ समय में जब कोई वस्तु विस्थापित होती है एक जगह से दूसरी जगह पे तो उसको हमने गति या वेग कहा था। इसके बाद हमने पढ़ा था एक वस्तु की गति का समान या असमान होना उस वस्तु के वेग पर निर्भर करता है, जो कि नियत है या बदल रहा है। यानी कि वस्तु एक समान गति से चल रही है या असमान गति से चल रही है, वह वस्तु का वेग है। वेग में हमने दो चीज़ें ली थी, एक हमने चाल को लिया था और चाल के साथ साथ हमने दिशा को भी वहाँ पे सम्मिलित किया था। तो चाल और दिशा दोनों हमने सम्मिलित की थी और इस तरीके से हमने वहाँ पे वेग बनाया था। तो गति जो है वो वेग भी या गति दोनों एक ही बात है, दोनों को कहा जा सकता है। चाल जिसमें दिशा नहीं होती और गति चाल और दिशा मिलके वेग या गति बनाते हैं। समान है समान, वो एक समान चाल से जैसे हमने वहाँ पे पढ़ा था कोई वस्तु सीधी रेखा में लगातार चल रही है तो उसकी गति या वेग एक समान है। और अभी अभी हमने पढ़ा कि जब कोई वस्तु अपनी दिशा परिवर्तित कर दे, वह चाहे एक समान चाल से चल रही हो, तो क्योंकि वेग के अंदर दोनों चीज़ें आती हैं, चाल और दिशा, इस वजह से हम कहते हैं कि उसकी गति या वेग लगातार बदल रहा है। उसके बाद हमने पढ़ा था प्रति इकाई समय में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी उसकी चाल है। चाल का सूत्र हमने यह पढ़ा और प्रति इकाई समय में हुआ विस्थापन उसका वेग है। यहाँ पे जो समझने की बात ये थी कि दूरी जब होती है तो चाल होगी, दूरी के साथ चाल। और अगर हम विस्थापन की बात करें तो विस्थापन के साथ होगा वेग। तो जब कोई वस्तु विस्थापित होती है तो विस्थापन के अंदर दूरी और दिशा दोनों होती हैं, जबकि चाल के अंदर सिर्फ दूरी है। तो विस्थापन में दूरी और दिशा होने के कारण यह विस्थापन होता है और जिसको हम उसमें अगर कोई परिवर्तन आता है प्रति इकाई समय में तो उसको हमने वेग कहा था। तो इस प्रकार से वहाँ पे वेग बनता है।
इसके बाद हमने पढ़ा था कि किसी वस्तु का त्वरण प्रति इकाई समय में उसके वेग में होने वाला परिवर्तन है। ये ध्यान रखें, वेग में परिवर्तन यानी कि त्वरण जो होगा, जिसको हमने फार्मूले में ए लिखा था, ए का इंग्लिश मीनिंग एक्सेलरेशन होता है और वो होता है v बटा टी। V को इंग्लिश में हम वेलोसिटी कहते हैं, जिसको हम वेग भी कह रहे हैं। ये बाई चांस ऐसे सिचुएशन हमारे सामने है कि वेग भी v से शुरू होता है अगर हम वैसे लिखेंगे, और वेलोसिटी भी v से। तो ये ध्यान रखिए, v velocity के लिए है, वेग के लिए नहीं। वेग में वेग बटा टी, टी समय के लिए यूज होता है, इंग्लिश में टाइम कहते हैं। तो फार्मूला इसका बनता था A is equal to V upon T. तो वेग में जब भी परिवर्तन होता है तो वह त्वरण होता है। और ये भी हमने पढ़ा कि त्वरण एक समान भी हो सकता है, असमान भी हो सकता है, उसके अलावा वह धनात्मक हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है। तो त्वरण के बारे में ये चीज़ें भी हमने वहां पे पढ़ी थी। अब उसके बाद हमने पढ़ा था ग्राफ के द्वारा वस्तु की समान और असमान गति को दर्शाया जा सकता है। हमने विभिन्न प्रकार के ग्राफ पढ़े थे और ग्राफों में हमने सीखा था कि जब कोई वस्तु की गति, जैसे एक दूरी समय ग्राफ हमने पढ़ा कि इस दिशा में मैं समय ले रहा हूं और जो ऊपर की दिशा है इसके अंदर मैं यहाँ पे दूरी लूं, तो इस प्रकार से अगर कोई वस्तु समान समय में समान दूरी तय कर रही है तो वह एक समान चाल से चल रही है। इसके अलावा हमने पढ़ा था कि अगर वह इस तरह का ग्राफ आता है वहाँ पे सीधी लाइन, तो यहाँ पे वह वस्तु अपने स्थान को परिवर्तित नहीं कर रही, तो इस संदर्भ में जो उसकी वेलोसिटी है या वेग है वो शून्य हो जाता है। तो ग्राफीय विधि से हमने इस तरह की बहुत सारी चीज़ों को सीखा था, समान और असमान गति को वहां पे ग्राफ की सहायता से दर्शाया भी था। अगला हमने पढ़ा था एक समान त्वरण में चल रही वस्तु की गति की व्याख्या समीकरणों के माध्यम से की जा सकती है। यहाँ पे ये तीन समीकरण हमने बनाई थी। ये थी हमारे पास वेग समय समीकरण, ये थी हमारे पास दूरी समय समीकरण और ये थी हमारे पास वेग दूरी समीकरण। पहली समीकरण जो है वो हमारे पास वेग समय समीकरण है। दूसरी जो समीकरण हमारे पास है वो है दूरी और समय, क्योंकि यहाँ पे एक दूरी है और दूसरा समय के बीच में, क्योंकि यहाँ पे जो त्वरण है ए है वो यहाँ पे समान है, वह नहीं बदल रहा, इस वजह से हम यहाँ पे जो ले रहे हैं उसको इसका नाम दे रहे हैं इस समीकरण का, वो दूरी समय कह रहे हैं। जो चीज़ समान है उसको हम नहीं लेते समीकरण के अंदर, नहीं लिखते नाम में। यहाँ पे तीसरी जो समीकरण है आप देख सकते हैं इसके अंदर वेग है और दूरी है, तो इस वजह से इसको वेग दूरी समीकरण कहते हैं। यहाँ पे जो अलग-अलग चीज़ें हैं, जैसे u हमारे सामने है तो u को हमने प्रारंभिक वेग कहा था, v है हमारे पास, v को हमने अंतिम वेग कहा था, और t जो है उसको समय, a को हमने त्वरण कहा था और जो दूरी थी उसको हमने एस से लिखा था। तो इस प्रकार से यहाँ पे अलग-अलग तरीकों से इनको दर्शाया गया था। और अंत में अगर कोई वस्तु वृत्तीय पथ पर एक समान चाल से चलती है तो उसकी गति को एक समान वृत्तीय गति कहते हैं। यह अभी-अभी हमने सीखा, अगर कोई वस्तु एक वृत्तीय पथ पर एक समान चाल से, वह चल चाल एक समान रहे, जैसे हमने पंखे का उदाहरण लिया, अभी आपने भंवरे की सहायता से भी यह देखा था कि जब वो एक समान चाल से लगातार चल रही है तो उसकी गति को एक समान वृत्तीय गति कहा जाता है। आइए अब आपकी पाठ्य पुस्तक में पेज नंबर 121 पे दिए हुए कुछ सवालों को हल करने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे पहला सवाल दिया गया है। अब इस प्रश्न में हम देख सकते हैं कि वह विरामावस्था से चलना आरंभ कर रही है, तो ऐसी स्थिति में जो u का मान है वो होगा ज़ीरो, क्योंकि विरामावस्था से उसने शुरू किया है। और जो त्वरण दिया गया है, त्वरण को हम a से लिखते हैं, उसका मान हो जाएगा ज़ीरो दशमलव एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब हमें यहाँ पे दो पार्ट दिए गए हैं। पहला भाग है प्राप्त की गई चाल हमें ज्ञात करनी है कि वह कितनी चाल प्राप्त करेगी, तो जो पार्ट ए है उसके हम अंदर हमें जो अंतिम वेग है वो ज्ञात करना है। और दूसरा भाग है उसमें तय की गई दूरी, यानी कि जो बी भाग है उसके अंदर हमें एस का पता लगाना है कि एस क्या होगा। तो पहले ए भाग को सोल्व करने का प्रयास करते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर हम समीकरण लगाएं, v बराबर है u जमा ए टी, v यहाँ पे अंतिम वेग है, a हमारे पास त्वरण है और t जो है वो समय है। तो यहाँ पे इन सब का मान रखें तो u का मान हमारे पास ज़ीरो है, उसके बाद a का मान ज़ीरो दशमलव एक है और समय जो दिया गया है यहाँ पे टाइम वो दो मिनट है, और दो मिनट के अनुसार अगर हम उसको समय को बदलें सेकंड्स में तो टी दो मिनट और इसको सेकंड में बदलते हैं तो 120 सेकंड बनता है। तो यहाँ पे ज़ीरो दशमलव एक गुना एक सौ बीस, इसको आप हल करेंगे तो इसको हल करते हैं तो हमारे पास आ जाता है इसमें 12 मीटर प्रति सेकंड। तो जो पहला भाग है उसका उत्तर आता है हमारे पास 12 मीटर प्रति सेकंड। अब चलिए दूसरे भाग को सोल्व करने का प्रयास करते हैं यहाँ पे बी पार्ट को।
यहाँ पे हम जो समीकरण उपयोग करेंगे वो होगी v square minus U square बराबर है दो ए एस। यहाँ पे v अंतिम वेग है, u आरंभिक वेग है और यहाँ पे अभी अभी हमने निकाला है अंतिम वेग को, जिसका मान हमारे पास 12 आया था तो 12 का स्क्वायर। यहाँ पे अंतिम वेग आप देख सकते हैं, ये हमारे पास अंतिम वेग आया था, इसका मान हमें यहाँ पे रख दिया है क्योंकि ये जो v है ये अंतिम वेग है, ये यही मान है। तो इसमें हमने रखा तो ये हमारे पास आ गया 12 और उसका स्क्वायर माइनस u आरंभिक वेग है जिसका मान ज़ीरो है, बराबर है दो ए एस। दो ए ए का मान यहाँ पे दिया गया है ज़ीरो दशमलव एक और एस दूरी हमें ज्ञात करनी है। तो यहाँ से अब हम एस को निकालेंगे तो वो हमारे पास हो जाएगा एक सौ चवालीस ये है हमारे पास, और ये भाग जो दूसरा पार्ट इसके अंदर बनता है ये जब दूसरी तरफ जाएगा तो नीचे भाग में जाएगा, यानी कि इससे हमें 144 को भाग देना है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ज़ीरो दशमलव दो और ये हमारे पास आ जाता है इसके अनुसार 720 मीटर। आइए अब दूसरा सवाल देखते हैं। कोई रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रही है, ब्रेक लगाए जाने पर वह ज़ीरो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का एक समान त्वरण उत्पन्न करती है। अब यहाँ पे इस सवाल में वह 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, यानी कि वह गाड़ी पहले से चल रही है, तो इस सवाल में u का मान 90 हो जाएगा, 90 किलोमीटर प्रति घंटा इसने दिया हुआ है। इसको पहले हमें मीटर प्रति सेकंड में बदलना पड़ेगा, जिसका मान आ जाएगा 90 किलोमीटर के लिए हम 1000 उपयोग कर सकते हैं और प्रति घंटा के लिए अगर हम यू उपयोग करें सेकंड में बदलें तो 60 मिनट और 60 सेकंड, जो कि इसको हल करेंगे तो हमारे पास आएगा 25 मीटर प्रति सेकंड। ये मान हमारे पास आ जाता है इसमें। यहाँ पे जो त्वरण दिया गया है ए, ए का मान जीरो इसमें दिया गया है माइनस ज़ीरो दशमलव पाँच। माइनस इसलिए क्योंकि वह ऋणात्मक त्वरण है, क्योंकि यहाँ पे वेग घट रहा है इस वजह से, और अंतिम वेग वह गाड़ी रुक जाती है तो v का मान यहाँ पे हो जाएगा जीरो। हमें ज्ञात करना है दूरी s, हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना है। तो देखिए यहाँ पे हम सूत्र इस्तेमाल करेंगे v square minus U square बराबर है दो ए एस। इस सूत्र का उपयोग करते हैं तो v का मान हमारे पास जीरो है और आगे हम इसको हल करें, माइनस u का मान 25 आया अभी अभी, इसका स्क्वायर हमें करना पड़ेगा दो गुणा माइनस ज़ीरो दशमलव पाँच और एस हमें यहाँ पे ज्ञात करना है। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो एस का मान हमारे पास आएगा माइनस पच्चीस इसका होल स्क्वायर बटे दो और गुना माइनस ज़ीरो दशमलव पाँच। अब इसको हम करेंगे तो ये हमारे पास हो जाता है माइनस छः सौ पच्चीस और ये हमारे पास हो जाता है minus one point zero. Minus से यहाँ पे हम माइनस को कैंसिल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारे पास जो मान बच जाएगा वो आ जाएगा 625 मीटर। तो यहाँ पे जो दूरी उसने तय की यहाँ पे हम इसका पता लगाएँ तो विराम अवस्था से में आने से पहले वह 625 मीटर की दूरी तय कर लेगी। तीसरा सवाल यहाँ पे दिया गया है, एक ट्राली आनत तल पर दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे जा रही है। गति प्रारंभ करने के तीन सेकंड के पश्चात उसका वेग क्या होगा? तो देखिए यहाँ पे दिया गया है आनत तल। आनत तल कुछ इस तरह से हम मान सकते हैं, जिसमें कुछ कोण के ऊपर ये बना होगा और इस पर से ढलान पर से वो नीचे की तरफ आ रही है। जरूरी नहीं इतना हो, कोई भी हो सकता है, कुछ भी कोण उसके लिए बना हुआ हो सकता है। इस तरह का जो टेढ़ा होता है उसको हम आनत तल बोलते हैं। तो उससे वो दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे आ रही है। तो यहाँ पे जो त्वरण दिया गया है वो है हमारे पास दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। गति प्रारंभ करने के तीन सेकंड के पश्चात उसका वेग क्या होगा? तो जो टाइम दिया गया है वो है हमारे पास तीन सेकंड। तो वहाँ जो शुरू किया था उसने आरंभिक वेग की अगर हम यहाँ पे बात करें तो वह शून्य है, क्योंकि विराम अवस्था से वह शुरू हुई है। और जब वो नीचे आएगी, नीचे तक आ चुकी होगी, तो ये पूछ रहा है कि उसका वेग क्या होगा अंतिम जो उसमें पॉइंट पे आएगा तीन सेकंड के पश्चात, तो वो वेग हमें ज्ञात करना है। तो इसके लिए हम जो समीकरण उपयोग करेंगे वो v u plus A T. यहाँ पे यू का मान शून्य है, प्लस ए, ए यहाँ पे दो दिया गया है और जो टी है वो हमारे पास तीन सेकंड है। इसको जब हम हल करते हैं तो हमारे पास आ जाता है छः, तो छः मीटर प्रति सेकंड। तो इस वेग के साथ वह नीचे आएगी तीन सेकंड के पश्चात। अगला सवाल है, एक रेसिंग कार एक समान त्वरण चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, गति प्रारंभ करने के 10 सेकंड पश्चात वह कितनी दूरी तय करेगी? तो यहाँ पे जो त्वरण है उसका दिया हुआ है और जो त्वरण का मान इसने दिया है वो है हमारे पास चार मीटर प्रति सेकंड। प्रारंभ करने के 10 सेकंड पश्चात, यानी कि जो समय दिया इसने वो हमारे पास है 10 सेकंड, कितनी दूरी तय करेगी हमें ज्ञात करना है यहाँ पे एस का मान की दूरी क्या होगी। आरंभिक वेग उसी प्रकार से यहाँ पे भी शून्य है। तो इसके लिए दूरी और समय के बीच जो समीकरण होती है वो हमें चाहिएगी और वो होती है एस यू टी जमा एक बटा दो ए टी स्क्वायर। अब यहाँ पे यू का मान जीरो है और जो समय दिया गया है वो है हमारे पास दस, एक बटा दो, त्वरण हमारे पास चार है और समय का मान दस है, इसका स्क्वायर। अब इसको आगे हल करें तो जीरो से दस की गुणा करेंगे तो जीरो जमा एक बटा दो गुणा चार गुणा सौ। यहाँ पे हम थोड़ा सा हल करें इसको तो ये दो से कट जाता है, तो हमारे पास जो उत्तर आएगा यहाँ पे इसके अनुसार जो एस आएगी या दूरी आएगी वो हमारे पास आ जाएगी दो सौ, दो सौ मीटर। तो 10 सेकंड में वह अपने आरंभिक स्थल से 200 मीटर की दूरी तय कर चुकी होगी।
तो यहाँ तक आपको अध्याय गति पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। विभिन्न उदाहरण एवं अभ्यास के प्रश्न हमने विभिन्न वीडियोज में बीच में डिस्कस किए और वहाँ पे उनको हल करने का प्रयास किया। आप भी अध्याय में दिए हुए ऐसे बहुत सारे उदाहरणों को या अभ्यास के प्रश्नों को हल करने का प्रयास कीजिए। वे सभी अध्याय के अंत में आपकी पाठ्य पुस्तक में अभ्यास के लिए जो प्रश्न दिए गए हैं वहां पे हैं, वहां से आप इनको हल कर सकते हैं। पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much.